हेलो फ्रेंड्स, क्या आपको भी हेल्दी रहना और हेल्दी खाना पसंद है? तो आज हम बना रहे हैं एक ऐसी ही रेसिपी जो बहुत हेल्दी है, आप बच्चों के टिफ़िन में दे सकते हैं और बहुत इजीली घर के सामान से ही बना सकते हैं। तो चलिए देर ना करते हुए रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं और रेसिपी अच्छी लगे तो एक छोटा सा लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और ऐसी डिफरेंट रेसिपीज़ के लिए। तो चलिए यहाँ पर हमने लिया है सूजी। तो यहाँ पर हम एक कप सूजी ले रहे हैं, बारीक वाली सूजी है। अगर आपके पास मोटी सूजी है तो आप ग्राइंडर में एक से दो बार पल्स मोड पर चलाकर इसे थोड़ा सा बारीक कर लीजिए, पर लेनी हमको यहाँ पर बारीक सूजी है। अब साथ में ही हम डाल रहे हैं एक कप सूजी के हिसाब से तीन से चार चम्मच दही। दही हमें यहाँ पर ज़्यादा खट्टा इस्तेमाल नहीं करना है, नॉर्मल दही लेना है। और दोनों को अच्छे से अब हम यहाँ पर मिक्स दे देंगे। हमें यहाँ पर पानी ऐड नहीं करना है, दही को सूजी में ही अच्छे से सोख होने देना है। तो चलिए इसे रखेंगे अब एक साइड में और दूसरा काम कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने 100 ग्राम पालक लिया है। पालक हमें यहाँ पर ताज़ा ही लेना है, पालक का सीज़न है, खूब अच्छा पालक आया हुआ है। तो पालक से अगर ये रेसिपी नहीं बनाई तो फिर क्या बनाया। तो पालक को हमने तीन से चार बार यहाँ अच्छे से धोकर ग्राइंडर में ट्रांसफ़र कर लिया है। दो से तीन हरी मिर्ची हम यहाँ पर ले रहे हैं, आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग ले सकते हैं। और इसको यहाँ पर पीस लेंगे बिना पानी डाले। अगर आपको ज़रूरत लगे तो थोड़ा ही पानी डालें। उसके बाद यहाँ पर सूजी को देख लेते हैं। सूजी हमारी बहुत अच्छे से दही में सोख हो गई है, यानी फूल गई है। तो यहाँ पर जो पालक का बैटर बना के हमने तैयार करा है उसको हम इसमें डाल देंगे। तो सूजी हमने बिना पानी के भिगोई थी, इसीलिए अभी ये बहुत गाढ़ी है, पर कोई दिक्कत नहीं है। जो हमने पालक का इसमें पेस्ट ऐड किया है उसके अंदर ये बहुत आसानी से खुल जाएगी और इसको आप अच्छे से फेंट लीजिए, बिल्कुल लम्स फ्री इस पेस्ट को आपको बनाना है। तो ये देखिए हमने इस पेस्ट को यहाँ पर लम्स फ्री बना लिया है, अच्छे से फेंट लिया है। अब इस पेस्ट को हम थोड़ा सेट होने के लिए रख देते हैं, इतने कर लेते हैं दूसरा काम। गैस पे चढ़ाया हमने एक पैन, एक चम्मच तेल लिया है, एक चौथाई चम्मच डाली है काली सरसों, एक चौथाई चम्मच ही डालेंगे हम जीरा। दोनों चीज़ें थोड़ी थोड़ी ही डालनी है, ज़्यादा इसमें डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। एक प्याज लिया है जिसको हमने बारीक लंबा चॉप किया है, यानी कतरन में चॉप किया है। छः से सात पत्ते हम कड़ी पत्ता डाल रहे हैं। अगर आप खाते हैं कड़ी पत्ता तो बेशक से डालें, नहीं तो स्किप कर सकते हैं। प्याज को हमें यहाँ पर हल्का ही भूनना है, ज़्यादा इसको नहीं भूनना है। तो प्याज हमारे यहाँ पर हल्की भून चुकी है। अब हमने यहाँ पर आधा गाजर लिया है जिसे ग्रेट कर कर डाला है। सब्जियाँ आपको यहाँ पर ग्रेट कर कर ही लेनी है, बारीक कट कर कर नहीं लेनी है। तो यहाँ पर गाजर हार्ड होती है तो गाजर को हमने ग्रेट किया है, और अगर गाजर ना हो तो आप यहाँ पर पत्ता गोभी या शिमला मिर्ची भी ले सकते हैं। अब साथ में डालेंगे मसाले, स्वाद अनुसार नमक, स्वाद अनुसार डालेंगे मिर्च, आधा चम्मच डाल रहे हैं यहाँ पर कलर के लिए हल्दी पाउडर, आधा चम्मच ही हम डाल रहे हैं यहाँ पर धनिया पाउडर, आधा चम्मच डाल रहे हैं हम यहाँ पर चाट मसाला, एक चौथाई चम्मच डाल रहे हैं हम यहाँ पर टैंगी टेस्ट के लिए अमचूर पाउडर। और इन सब मसालों को हमें प्याज में अच्छे से भूनना है, क्योंकि मसालों की भुनाई जितनी अच्छी होती है मसाला हमारा उतना ही टेस्टी बनता है। तो यहाँ पर हमने मसाले बहुत अच्छे से प्याज के साथ भून लिए हैं। तो यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं, उबले हुए आलू हैं जिनको मैंने यहाँ पर ग्रेट करके लिया है।
यानी कि हमें गुठली नहीं चाहिए आलू के अंदर, तो आलू आप यहाँ पर ग्रेट कर कर ही लें। तो अब आलू को हम प्याज के साथ अच्छे से मिक्स दे देंगे। बहुत ही चटपटा मसाला हमारा यहाँ पर तैयार हो रहा है। हमें इसमें और कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है, घर के ही सिंपल मसाले हैं, एक्स्ट्रा हमें इसमें कुछ भी नहीं लगेगा। तो यहाँ पर आलू को हमने बहुत अच्छे से भून लिया है, एक बढ़िया सी चटपटी स्टफिंग बनकर हमारी तैयार है। साथ में धनिया पत्ती ऐड कर दिया है लास्ट में, और इसको बस कुछ सेकंड के लिए हल्का सा भून के अब यहाँ पर गैस की फ्लेम हम बंद कर देंगे और ये चटपटा सा टैंगी मसाला बनकर हमारा तैयार है। आप इसे पूरी पराठों के साथ भी खा सकते हैं। ये इतनी चटपटी आलू की सब्जी बनकर हमारी तैयार हुई है। पर चिंता ना करें, ये सब्जी नहीं बना रही हूँ मैं, मैं एक अलग ही रेसिपी बना रही हूँ। तो इसको हमने रखा एक साइड में ठंडा होने के लिए। इतने इतने हम यहाँ पर अपना पालक का पेस्ट देख लेते हैं। यहाँ पर पालक का पेस्ट अब गाढ़ा हो चुका है, इसमें हमें पानी की ज़रूरत है, पर उससे पहले हम यहाँ पर स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और एक पिंच डाल रहे हैं हम यहाँ पर खाने वाला मीठा सोडा यानी कि बेकिंग सोडा। आप यहाँ पर इनो भी यूज़ कर सकते हैं आधा सैशे। तो थोड़ा सा हम इसके ऊपर से अब पानी ऐड कर देंगे। हमें इस पेस्ट को ज़्यादा गाढ़ा नहीं रखना है, थोड़ा पतला ही रखना है, नहीं तो जो हमारा नाश्ता है वो थोड़ा मोटा बनेगा। हमें इसको पतला ही बनाना है। तो ये देखिए यहाँ पर हमें बिल्कुल इसी तरीके का पालक पेस्ट चाहिए। आप इसकी कंसिस्टेंसी यहाँ पर एक बार अच्छे से देख लीजिए। तो पानी को बहुत थोड़ा ही कर कर डालें। तो चलिए अब चलते हैं गैस की ओर। गैस पे रखे है मैंने एक पैन, आप यहाँ तवा या कढ़ाई कुछ भी ले सकते हैं। तो पेस्ट को एक बार अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। तो यहाँ पर मैंने इस तरीके का एक सांचा लिया है। सांचे में हल्का सा तेल डालेंगे। अगर आप नॉन स्टिक पे बना रहे हैं तो आपको वो भी ज़रूरत नहीं है, आप इसको बिल्कुल ऑयल फ्री बना सकते हैं। तो एक छोटे वाले चमचे से बैटर भरकर हमने इसके अंदर इसे डाल दिया है। और हाँ दोस्तों, आप चिंता ना करें, अगर आपके पास सांचा नहीं है तो मैं आपको उसके बिना भी बनाना आगे बताऊंगी। तो आप रेसिपी पे बने रहिए, वीडियो को पूरा देखिए। लो फ्लेम पर हमें इसे एक मिनट के लिए पकाना है और सांचा बहुत ईजिली अपने आप हट जाएगा, किनारे छोड़ देगा और बस इसे आराम से आप इस तरीके से पलट दीजिए। तो दूसरी साइड से भी हम इसे यहाँ पर सेक लेंगे। और यहाँ पर हमने मसाले के छोटे-छोटे रोल बना के रेडी कर लिए हैं, जो हमने आलू मसाला बनाया था उसका। तो इस साइड से हम यहाँ पर ये आलू मसाले का रोल सेट कर देंगे और दूसरी साइड से हम इसको यहाँ पर पलट देंगे। तो दोनों साइड से हम अच्छे से अलट पलट कर इस नाश्ते को सेक लेंगे। तो ये देखिए बिल्कुल एकदम अलग तरीके का हेल्दी सा नाश्ता बनकर हमारा तैयार हो गया है और आप इसका लुक देख ही सकते हैं। और अगर आपके घर में पालक रखा है और आपको समझ में नहीं आ रहा इसे क्या नाश्ता बनाएं, तो आप ये नाश्ता बनाकर खाएं, सच में आपको बहुत पसंद आने वाला है। एकदम यूनिक और एकदम हटकर रेसिपी है। तो मैंने आपको यहाँ पर एक पीस और बनाकर दिखा दिया है। बहुत इजी है, सुबह की भागदौड़ में बहुत इजी से बन जाता है। तो मैं आपको यहाँ पर अब बिना सांचे के बनाना सिखा रही हूँ। तो यहाँ मैं आपको दो तरीके से बताऊंगी। ये मैं यहाँ पर गोल बना रही हूँ, बिल्कुल चमचा भरकर बैटर डालिए और इसको दोनों तरफ से सेक लीजिए और स्टफिंग इसके बीच में लगा दीजिए। अब मैं आपको यहाँ पर चकोर में बनाना सिखा रही हूँ। पहले आपको इसको गोली फैलाना है। जब हमारी सूजी हल्के हल्के पकने लगे उसके बाद आप स्पैचुला से इसको चकोर कर दीजिए। एकदम से गीले में आपको स्पैचुला नहीं लगाना है, हल्का सा जब सूजी पकने लगे उसके बाद ही इसको चकोर करना है। और ये देखिए बिल्कुल चकोर बन गया है, इसमें हमें सांचे की भी ज़रूरत नहीं है। मैंने इससे रिलेटेड एक रेसिपी पहले डाली थी तो सबने इसमें ये क्वेश्चन किया था कि मैडम अगर हमारे पास सांचा नहीं है तो हम कैसे बनाएं। तो आज मैंने आपको बता दिया है, इस तरीके से भी आप चकोर में ये नाश्ता बना सकते हैं। तो देखिए बिल्कुल सेम ही बना है। तो अब आपकी मर्जी है, आप यहाँ पर इसको सांचे से बनाएं, बिना सांचे से बनाएं या फिर गोल में बनाएं। तीन तरीके से हम इस नाश्ते को बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने ये देखिए बनाकर रेडी कर लिए हैं, कुछ सांचे से बनाए हैं, कुछ बिना सांचे से बनाए हैं, पर सारा नाश्ता बना है एक ही जैसा। तो आप इसको चटनी के साथ खाएं, दही के साथ खाएं या ऐसे ही खाएं, ये बहुत टेस्टी है और हेल्दी है। तो बच्चों के टिफ़िन में अब विंटर आ गई है, आप इस रेसिपी को दे सकते हैं पालक से बनाकर। तो रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो मिलते हैं नई दिन नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.